भाजपा विधायक और पुलिस के बीच हुई नोकझोंक, औराई विधायक दीनानाथ भास्कर ने दी सफाई। आइए दिखाते हैं अमन द्विवेदी की इस खास रिपोर्ट में।
देखिए, जो आपका प्रश्न है वो जायज़ है और इस घटना को लोग अपने अपने तरीके से अपने अपने हित में घुमा करके बात करने की कोशिश कर रहे हैं। जब आपने कहा कि नहीं, हम आपसे बात करना चाहते हैं, तो हमने एक आवाज़ में मैंने कहा आप आ जाइए, बात हो जाए। यह स्पष्ट करना बहुत ज़रूरी है। पहली बात तो यह है कि यहाँ का एक बड़ा अधिकारी औराई से चुनाव लड़ना चाहता है और उसको चुनाव लड़ाने के दृष्टिकोण से एक पुलिस अफसर जो है उसी तरीके से यहाँ पर थाना अध्यक्षों की नियुक्ति करा रहा है और अपने तरीके से जनपद को हैंडल करने की कोशिश की जा रही है, जिसको हम लोग बारीकी से अध्ययन कर रहे हैं। आ, मैं यहाँ था नहीं, मैं पटना में था, चुनाव प्रचार में गया था। मेरे यहाँ का इसी कार्यालय से संबंधित एक लड़का जो है वह केक लेने के लिए औराई चौराहे पर गया था और वह दो बच्चे थे, एक का 20 साल उम्र रही है, एक का जो है कम उम्र रही है, 10-12 साल या 13 साल उम्र रही है। तो वो लड़के बिना हेलमेट का गए थे, तो वहाँ नीचे कोई राय साहब दरोगा है, तो उन्होंने पकड़ा और 40 मिनट तक वहाँ रोके रखा और चालान किया। तो इन लड़कों ने फोन लगाकर हमसे बात कराने की कोशिश की, तो उन्होंने गाली दे करके और जो है आ, फोन बंद करा दिए। फोन बंद कराते समय तक मेरे पास रिकॉर्डिंग है कि वो फोन बंद करा रहे हैं। उसके बाद इन बच्चों को भी गाली देने लगे और मेरे को भी अपशब्द बोला उन्होंने। और इसके बाद मैंने जब इसकी शिकायत एसपी से किया तो एसपी साहब ने हमारे को तवज्जो नहीं दिया और वह अपने दरोगा को प्रश्रय दिए और मेरे से यह बोले कि वह दरोगा मेरा एक्सीलेंट दरोगा है, बहुत बेहतरीन दरोगा है। तो इनका बेहतरीन दरोगा गाली दे रहा है। और जब यह बात की शिकायत मैंने ऐसा, ऐसा, इंस्पेक्टर से किया तो इंस्पेक्टर ने कहा उन बच्चों को बुलाइए, तो मैंने बच्चों को भी बुलाया।